नमस्कार दोस्तों, The_Learner_Point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आपको 12 तारीख को मैंने शेड्यूल दिया था मनोविज्ञान, नवीन हिंदी व्याकरण, संस्कृत, सामाजिक अध्ययन और लक्ष्य गाइड का। आई होप दोस्तों आपने उतना शेड्यूल पूरा का पूरा तैयार कर लिया है और आज है उस पूरे मैटर का आपका टेस्ट। नेक्स्ट टेस्ट दोस्तों आपको बता दूं 16/4/2020 को होगा, यानी 16 अप्रैल 2020 को रात 9 बजे। उसका पाठ्यक्रम दोस्तों आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में पाठ्यक्रम मिल जाएगा। और दोस्तों कम्युनिटी टैब पर भी पाठ्यक्रम मिल जाएगा, टेलीग्राम पर भी आपको पाठ्यक्रम मिल जाएगा। जैसे ही टेस्ट खत्म होगा आप टेलीग्राम पर जाएंगे, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन होता है उसको देखेंगे, या आप कम्युनिटी टैब में जाएंगे तो आपको पाठ्यक्रम मिल जाएगा, वो आपको पढ़ कर आना है। 16 तारीख को उसका टेस्ट होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टेस्ट। आई होप आप सब तैयार हैं। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है दोस्तों, शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता, जिज्ञासा की प्रवृत्ति, अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति या चिंतन प्रक्रिया। शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? तो ऑप्शन नंबर 4 नहीं है दोस्तों, चिंतन प्रक्रिया। नेक्स्ट प्रश्न, विकास कैसा परिवर्तन है? गुणात्मक, रचनात्मक, गणनात्मक या नकारात्मक? विकास कैसा परिवर्तन है? तो दोस्तों ये आया हुआ प्रश्न है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विकास है वो गुणात्मक परिवर्तन है। कैसा? गुणात्मक। नेक्स्ट है, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध कौन से संवेग से है? ये दोस्तों टेट में आया हुआ है, छत्तीसगढ़ टेट में। भय, घृणा, आश्चर्य या भूख। मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध संवेग कौन सा है? यानी जिज्ञासा से संबंधित संवेग पूछा है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आश्चर्य। क्या हो जाएगा? आश्चर्य। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत एवं धीमी प्रक्रिया है? विकास एक सतत एवं धीमी प्रक्रिया है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विकास एक सतत एवं धीमी प्रक्रिया है। तो इसका राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए, ऑप्शन नंबर 4। किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत एवं धीमी प्रक्रिया है? तो हरलोक। क्या हो जाएगा? हरलोक। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी किशोरावस्था की मुख्य समस्या है? संवेगात्मक समस्या, समायोजन की समस्या, शारीरिक परिवर्तनों की समस्या या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी।
आप सब लोग दोस्तों उत्तर कमेंट बॉक्स में देते रहें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। नेक्स्ट प्रश्न है कोहलबर्ग के अनुसार, देखिए कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। धार्मिक शिक्षा को महत्व देकर, व्यवहार के स्पष्ट नियम बनाकर, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके, कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए इस पर कठोर निर्देश देकर। कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, विकास शुरू होता है उत्तर बाल्यावस्था, प्रसव पूर्व अवस्था, शैशवावस्था या पूर्व बाल्यावस्था से। तो दोस्तों विकास शुरू होता है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, प्रसव पूर्व अवस्था से। विकास कब शुरू होता है? प्रसव पूर्व अवस्था से। नेक्स्ट है, लॉरेंस कोहलबर्ग विकास के क्षेत्र में शोध के लिए जाने जाते हैं, संज्ञानात्मक, शारीरिक, नैतिक या गामक। तो लॉरेंस कोहलबर्ग नैतिक विकास के लिए जाते जाने जाते हैं दोस्तों, नैतिक, मोरल। नेक्स्ट है, बाल्यावस्था होती है, बाल्यावस्था होती है पाँच वर्ष तक, बारह वर्ष तक, इक्कीस वर्ष तक या कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारह वर्ष तक। नेक्स्ट है, विकास में वृद्धि से तात्पर्य है ज्ञान में वृद्धि, संवेगों में वृद्धि, वजन में वृद्धि, आकार, सोच, समझ, कौशल में वृद्धि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विकास में वृद्धि से तात्पर्य क्या है? वजन में वृद्धि। यहाँ पर वजन में वृद्धि होगा, क्या होगा? वजन। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, चलिए अब आते हैं दोस्तों हिंदी फर्स्ट भाषा पर। इससे पहले दोस्तों संस्कृत के प्रश्न है वो आपको थोड़े बाद में हल करवाऊंगा, हिंदी के बाद दस प्रश्न है वो। तो देखिए, पराधीन में प्रयुक्त उपसर्ग व मूल शब्द है। पराधीन में प्रयुक्त उपसर्ग व मूल शब्द है। हिंदी में दोस्तों आपको उपसर्ग का टॉपिक दिया गया था। पराधीन में प्रयुक्त उपसर्ग व मूल शब्द है परजमा में अधीन, पराजमा में अधीन, परजमा में राधीन या पराजमा में अधीन। तो दोस्तों पच्चीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्या हो जाएगा? ए, परजमा में अधीन। पराधीन में प्रयुक्त उपसर्ग व मूल शब्द है परजमा में अधीन। नेक्स्ट है, अत्याचार में उपसर्ग है अति, अति जमा में आ, अति, अत्य। अत्याचार में उपसर्ग है अति, अति जमा में आ, अति या अत्य। तो दोस्तों छब्बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब। क्या हो जाएगा? ब। अति जमा में आ, अत्याचार में उपसर्ग है अति।
इसके बाद दोस्तों आ और निकलता है, अति जमा में आचार होगा, फिर आ उपसर्ग और निकलेगा, तो दो निकलेंगे दोस्तों इसमें, अति और आ, अत्याचार में। नेक्स्ट प्रश्न है, निष्ठा शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। निष्ठा शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है निजमा में स्था, निष्जमा में था, निष्जमा में था, निष्जमा में टा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस का ए, बिल्कुल सही, निष्जमा में स्था। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, निरादर शब्द में उपसर्ग है निर, निरा, निर, निर प्लस आ। निरादर में उपसर्ग है निर, निरा, निर, निर्जमा में आ। तो दोस्तों अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? द. निरादर में सबसे पहले तो निकलेगा दोस्तों निर उपसर्ग, उसके बाद आदर शब्द बचेगा, उसमें आ उपसर्ग निकलेगा, क्या? आ। नेक्स्ट है, विश्वास शब्द में उपसर्ग है। विश्वास शब्द में उपसर्ग है निश्वास है दोस्तों, निश्वास, निस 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 निस, निश्वास शब्द में उपसर्ग है निस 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 निस। कौन सा निस है आप बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब, ये वाला है दोस्तों निस, ठीक है। नेक्स्ट है, निष्पत्ति शब्द में उपसर्ग है। निष्पत्ति शब्द में उपसर्ग है निष्जमा में पति, निष्जमा में पति, निष्जमा में पति या निष्जमा में पति। तो दोस्तों तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, निष्जमा में पति। क्या हो जाएगा? निष्जमा में पति। नेक्स्ट है, परिमाण। परिमाण शब्द में उपसर्ग व मूल शब्द है परिजमा में मान, परिजमा में मान, परिजमा में मान, परिजमा में मानन। तो दोस्तों परिमाण शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इकतीस का ब, परिजमा में मान। तो परि उपसर्ग है, कौन सा? परि। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, प्रज्वल शब्द में उपसर्ग व मूल शब्द है। प्रज्वल शब्द में उपसर्ग व मूल शब्द है परजमा में उद जमा में ज्वल, प्रजमा में उत जमा में जवल, प्रजमा में उज्जवल, ए ब दोनों। तो दोस्तों बत्तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? द, ए ब दोनों होगा दोस्तों। प्रजमा में उद जमा में ज्वल, प्रजमा में उत जमा में ज्वल। प्रज्वल में दोस्तों दो उपसर्ग होते हैं, उद भी उत भी, प्र प्र ये होते हैं, ठीक है। लास्ट में ज्वल शब्द बच जाएगा मूल। नेक्स्ट है, स्वयं शब्द में उपसर्ग है। स्वयं शब्द में उपसर्ग है। तो दोस्तों स्वयं शब्द में उपसर्ग कौन सा है? सव, सु, स्व या सव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सु। कौन सा उपसर्ग है स्वयं में? सु, सु जमा में अय, ठीक है। तो सु उपसर्ग है, कौन सा है? सु।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, स्वच्छ, स्वच्छ शब्द में उपसर्ग है सु, छोटा सु, बड़ा सु, सौ, सौ। तो दोस्तों स्वच्छ में उपसर्ग कौन सा है? चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला सु। नेक्स्ट है व्यवसाय शब्द में उपसर्ग है वी जमा में अव जमा में साय, वी जमा में अव जमा में साय, वी जमा में अव जमा में साय, वी जमा में असाय। तो दोस्तों पैंतीस का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ए वाला ऑप्शन। कौन सा? ए वाला ऑप्शन, वी जमा में अव जमा में साय। अब दोस्तों संस्कृत भाषा सेकंड, संस्कृत में मैंने दोस्तों आपको दिया था प्रत्यय टॉपिक और इसके अलावा दिया था लता का रूप। दोस्तों ज़्यादा प्रश्न नहीं है, दस प्रश्न है। कोई जिनके पास अंग्रेजी भाषा है वो दस मिनट इंतज़ार कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दस मिनट क्या पाँच मिनट में ये दस प्रश्न हो जाएंगे, तो आप थोड़ा सा इंतज़ार करें पाँच मिनट, क्योंकि पहले मनोविज्ञान करते हैं, फिर हिंदी करते हैं, फिर संस्कृत, उसके बाद सामाजिक का पार्ट, फिर सामाजिक लक्ष्य की गाइड वाला टॉपिक करेंगे, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप दस मिनट वेट करेंगे जिनकी भाषा अंग्रेजी है। तो ग्यारह नंबर प्रश्न है असीत्वंतो, क्या है? असीत्वंतो, अशीत्वंतो में दोस्तों प्रत्यय कौन सा है? इनमें दोस्तों जितने भी शब्द आएंगे उनमें आपको प्रत्यय की पहचान करनी है। अशीत्वंतो में प्रत्यय कौन सा है? कत, कतवत्तु, श्रित या सानच। अशीत्वंतो में प्रत्यय कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कतवंतु है। कौन सा है? कतवंतु। नेक्स्ट है ज्ञानियम, ज्ञानियम क्या है? ज्ञानियम में धातु है गम, गे, गी, गो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्ञानियम में धातु कौन सी है? तो गे धातु है। कौन सी है? गे धातु। नेक्स्ट है आस जमा में सानच, आस जमा में सानच। आगे बताइए दोस्तों, आसमान, आसमान, आसीन, आसियान। तो दोस्तों आस जमा में सानच यानी सानच प्रत्यय जुड़ने के बाद दोस्तों मूल शब्द क्या बनेगा ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स। क्या हो जाएगा? स, आसीन बनेगा। क्या बनेगा? आस जमा में सानच शब्द बनेगा आसीन। आसीन में कौन सा प्रत्यय? तो सानच प्रत्यय। कौन सा? सानच प्रत्यय। नेक्स्ट है दा धातु, दा धातु कत प्रत्यय कृते किम रूपम भवति? दा धातु कत प्रत्यय कृत किम रूपम भवति? दंतम, दातम, देतम, दतम। तो दोस्तों चौदह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिसमें दा धातु लगी हो और कत प्रत्यय हो उससे बनने वाला रूप क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, दंतम। दंतम में दोस्तों दा धातु है और कत प्रत्यय है, ठीक है। नेक्स्ट है शिष्य। शिष्य में दोस्तों कौन सा प्रत्यय? यत, अणित, कयप, शयप। तो दोस्तों पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कयप।
नेक्स्ट है दोस्तों ब्रह्मंत, ब्रह्मंत, ब्रह्मंत में कौन सा प्रत्यय है? श्रित, सानच, कत, कतवंतु। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें है दोस्तों श्रित प्रत्यय। कौन सा है? सत प्रत्यय, ठीक है। नेक्स्ट देखिए स्थाता, स्थाता में कौन सा प्रत्यय है? कत, श्रिच, तल या ता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कत। स्थाता में कौन सा है? कत प्रत्यय। कौन सा? कत। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अट्ठारह नंबर हसनम, हसनम में कौन सा प्रत्यय है? लुण, ल्यूट, यत या अणत। तो दोस्तों इसका राइट क्या हो जाएगा? हसनम में कौन सा प्रत्यय है? ल्यूट प्रत्यय। कौन सा? ल्यूट। नेक्स्ट है शुक्ति में कौन सा प्रत्यय है? सूजमा में, उकजमा में कितन, सूजमा में, वचजमा में कितन, सूजमा में कितन या सूचजमा में कितन। तो दोस्तों उन्नीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ब, सूजमा में, वचजमा में कितन। नेक्स्ट है हत्या में कौन सा प्रत्यय है? हत्या, यत, अणित, कयप या श्रित। तो दोस्तों बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कयप है। कौन सा है? कयप। नेक्स्ट है लता शब्द, लता शब्द दोस्तों लता का रूप दिया था मैंने आपको। लता शब्द एक वचन चतुर्थी विभक्ति क्या होगी? लता शब्द एक वचन चतुर्थी विभक्ति क्या होगी? लता, लताम, लताए, लतया। दोस्तों राम का रूप आपको पिछले टेस्ट में दे दिया था, वो आपने याद भी कर लिया, आज लता का दिया हुआ था। तो बताइए लता शब्द एक वचन चतुर्थी विभक्ति। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, लता ही होगा। क्या होगा? लता।
तो ये हो ही गया दोस्तों, लता शब्द एक वचन चतुर्थी विभक्ति, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लता ही। क्या हो जाएगा? लता। नेक्स्ट है लता शब्द द्वितीय बहुवचन। लता शब्द द्वितीय बहुवचन क्या होगा? लते, लता, लतयो या लता। तो दोस्तों 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब। क्या हो जाएगा? ब, लता। <clears throat> आगे दोस्तों ये बिंदी सी। नेक्स्ट है लता शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन, लतायाम, लता, लते, लतयो। तो दोस्तों 23 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? लतायाम। क्या हो जाएगा? लतायाम। नेक्स्ट है लता प्रथमा विभक्ति द्विवचन, लता प्रथमा विभक्ति द्विवचन, लता, लते, लते, लता। तो दोस्तों 24 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब, लते। अब आती है दोस्तों आपकी सामाजिक विज्ञान। तो पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर दोस्तों, बृहत्तर भारत का पहला प्रश्न है, चंपा में कितने संस्कृत अभिलेख मिले? चंपा में कितने संस्कृत अभिलेख मिले?
पचास, सत्तर से कम, एक सौ पचास से अधिक या सौ से अधिक। तो जल्दी से बता दीजिए दोस्तों चंपा में आ, कितने संस्कृत अभिलेख मिले थे? तो दोस्तों सौ से अधिक मिले थे। कितने? सौ से अधिक। नेक्स्ट है, कंबुज के कौन से नरेश ने कुल तीन सौ छब्बीस छंदों के चार अभिलेखों की रचना की? जयवर्मन, यशोवर्मन, राजावर्मन या बहुवर्मन? तो दोस्तों सैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बे, यशोवर्मन। क्या हो जाएगा? यशोवर्मन। नेक्स्ट है, कंबुज के किस नरेश ने कुल चार सौ छियासी छंदों के दो अभिलेखों की रचना की? जयवर्मन, यशोवर्मन, राजेंद्र वर्मन या बहुवर्मन? कंबुज के किस नरेश ने कुल चार सौ छियासी छंदों के दो अभिलेखों की रचना की? जयवर्मन, यशोवर्मन, राजेंद्र वर्मन या बहुवर्मन? तो अड़तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? स हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स, राजेंद्र वर्मन। नेक्स्ट है, संस्कृत में लिखे गए सबसे प्राचीन लेख ईसा की किस शताब्दी के हैं? दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं या पहली, दूसरी? तो उनचालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए हो जाएगा। क्या? ए, दूसरी, तीसरी। नेक्स्ट है, भटार गुरु क्या है? मूर्ति, स्तूप, गुरु का नाम या महल? भटार गुरु क्या है? तो दोस्तों चालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, भटार गुरु दोस्तों एक मूर्ति है। क्या है? मूर्ति। नेक्स्ट है, राजा यशोवर्मन में कितने आश्रम स्थापित किए? राजा यशोवर्मन ने कितने आश्रम स्थापित किए? एक सौ दस, नब्बे, सौ या पचास? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स, सौ। कितने आश्रम स्थापित किए? सौ। नेक्स्ट है, जावा का जावा का सबसे महत्वपूर्ण वास्तुशिल्प क्या है? वहाँ की मूर्ति, बोरोबदूर मंदिर, शिल्पी या कोई नहीं? तो दोस्तों बयालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब, बोरोबदूर मंदिर। क्या हो जाएगा? बोरोबदूर मंदिर। नेक्स्ट है दोस्तों तिरालीस नंबर, व्यंग क्या है? कथन, नाटक, पात्र या कोई नहीं? व्यंग क्या है? तो दोस्तों इसका क्या हो जाएगा? व्यंग एक नाटक है। क्या है? नाटक। नेक्स्ट है दोस्तों, जावा के समाज का मुख्य खाद्य क्या था? जावा के समाज का मुख्य खाद्य क्या था? चावल व गेहूं, केवल चावल, मांस मछली, दालें, मक्का। तो दोस्तों चौवालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, चावल व गेहूं। नेक्स्ट है, ब्रह्मा का सर्वोत्तम मंदिर है? आनंद मंदिर, लोरो जंगरंग, ब्रह्मा मंदिर या शिव मंदिर? तो दोस्तों पैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, आनंद मंदिर। ब्रह्मा का सर्वोत्तम मंदिर कौन सा है? तो आनंद मंदिर। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, हर्षवर्धन का शासनकाल था। हर्षवर्धन का शासनकाल था पाँच सौ सतानवे से छह सौ दो, छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस, छह सौ सत्तावन से छह सौ छियासठ या छह सौ सड़सठ से छह सौ अठहत्तर। तो जल्दी से बता दीजिए दोस्तों हर्षवर्धन का शासनकाल क्या था। दोस्तों ये मैंने एस एस टी में आपको टॉपिक दिया था छह सौ छह से एक हज़ार।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 606 से छह सौ सैंतालीस, दो नंबर सही है। नेक्स्ट है, राज्यवर्धन की मृत्यु के पश्चात हर्ष को कितने सिंहासन ग्रहण करने हेतु प्रेरित किया था? राज्यवर्धन की मृत्यु के पश्चात हर्ष को किसने सिंहासन ग्रहण करने हेतु प्रेरित किया? दिवाकर मित्र, कुंतल, सिंहसेन या ग्रहवर्मन? तो दोस्तों दो का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंहसेन ने दोस्तों राज्यवर्धन की मृत्यु के पश्चात हर्ष को सिंहासन ग्रहण करने हेतु प्रेरित किया था। नेक्स्ट है दोस्तों, हर्ष के शासनकाल के समय कौन सा विश्वविद्यालय शिक्षा का एक बड़ा केंद्र था? विक्रमशिला, उदंतपुरी, तक्षशिला या नालंदा? हर्ष के शासनकाल के समय कौन सा विश्वविद्यालय शिक्षा का एक बड़ा केंद्र था? तो दोस्तों तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर ऑप्शन, नालंदा। कौन सा था? नालंदा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, किस चीनी यात्री को वर्तमान शाक्य मुनि एवं यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है? किस चीनी यात्री को वर्तमान शाक्य मुनि एवं यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है? मेगस्थनीज, फाहायान, हवेनशांग या इत्सिंग? तो दोस्तों चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, हवेनशांग को कहा जाता है दोस्तों यात्रियों का राजकुमार शाक्य मुनि। नेक्स्ट है, निम्न को सुमेलित कीजिए। इधर देखिए दोस्तों पुस्तकें हैं और इधर क्या है? रचयिता। पुस्तक पहली है हर्षचरित, दूसरी है सूर्य शतक, तीसरी है कुमार रचित, कुमारपाल रचित, तीसरी है रत्नावली। इधर देखिए दोस्तों मयूर, बाणभट्ट, हेमचंद्र सूरी या हर्षवर्धन। तो दोस्तों इनका मिलान करना है अपन को। तो देखिए एक का क्या हो जाएगा? दो। हर्षवर्धन ने बाणभट्ट क्या लिखी थी? बाणभट्ट। नेक्स्ट दोस्तों सूर्य शतक, सूर्य शतक मयूर। नेक्स्ट है दोस्तों कुमारपाल, कुमारपाल रचित। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों आई होप आपके समझ में आ गया होगा। हर्षचरित की रचना किसने की थी? ऑप्शन नंबर दो बाणभट्ट। सूर्य शतक की रचना किसने की? मयूर। कुमारपाल रचित ये है दोस्तों हेमचंद्र सूरी, रत्नावली, हर्षवर्धन। ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिहार वंश का महानतम शासक कौन था? दंतीदुर्ग, वत्सराज, मिहिर भोज या नागभट्ट द्वितीय? प्रतिहार वंश का महानतम शासक कौन था? तो दोस्तों छह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, मिहिर भोज। कौन था? मिहिर भोज।
नेक्स्ट है खजुराहो। खजुराहो मंदिरों का निर्माण किस शासक ने करवाया था? चंदेल शासक यशोवर्मन, गढ़वाल शासक गोविंद चंद, चौहान शासक विग्रहराज, राष्ट्रकूट शासक दंती दुर्ग। तो दोस्तों सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक, चंदेल शासक यशोवर्मन। किसने? चंदेल शासक यशोवर्मन। नेक्स्ट है किस शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? किस शासक ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? धर्मपाल, देवीपाल, नारायणपाल या रामपाल? तो आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर एक, धर्मपाल ने की थी दोस्तों विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना। नेक्स्ट है हर्ष की बहन राजश्री का विवाह किसके साथ हुआ था? शशांक, ध्रुवसेन द्वितीय, गृहवर्मन, नर्स नरवर्धन। तो हर्ष की बहन राजश्री का विवाह किसके साथ हुआ था दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा गृहवर्मन। किसके साथ? गृहवर्मन। नेक्स्ट है हवेन सांग सर्वप्रथम भारत कहाँ पहुंचा? हवेन सांग सर्वप्रथम भारत कहाँ पहुंचा? कारागर, कपिसा, पेशावर या काबुल? तो दोस्तों दस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, कपिसा पहुंचा था। कहाँ? कपिसा। ये दोस्तों प्रश्न थोड़ा आप थोड़े आपको कम दिखाई देंगे, पेंसिल से लिखे हुए हैं, फिर भी आप समझने की कोशिश करना। देखिए दक्षिण भारत के किस राजवंश ने राज्य को राष्ट्र, कोटम तथा ग्रामों में विभाजित किया? दक्षिण भारत के किस राजवंश ने राज्य को राष्ट्र राज्य को राष्ट्र, कोटम तथा ग्राम में विभाजित किया? राष्ट्रकूट, चोल, चालुक्य या पल्लव? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चोलों ने किया था दोस्तों राष्ट्र, कोटम तथा ग्राम में विभाजित अपने राज्यों को। नेक्स्ट है किस राजवंश के समय कनेरी विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ? किस राजवंश के समय कनेरी विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ? राष्ट्रकूट, चोल, चालुक्य या पल्लव? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किस राजवंश के समय कनेरी विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रकूट के समय। किसके समय? राष्ट्रकूटों के समय। नेक्स्ट है पल्लव वंश की राजधानी थी कांची, वितापी या वातापी, कन्नौज या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? पल्लव वंश की राजधानी क्या थी? कांची थी। क्या थी? कांची। नेक्स्ट है भारवी किसके दरबार में था? Narasimhavarman first, Mahendravarman first, Simhavarman first, Nandivarman first. तो दोस्तों बारहवीं किसके दरबार में था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Mahendravarman first. Next है दोस्तों पल्लव वंश के बाद किस वंश की स्थापना हुई? पल्लव वंश के बाद किस वंश की स्थापना हुई? राष्ट्रकूट, चालुक्य, चोल या गुर्जर प्रतिहार? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
शी क्या हो जाएगा? चोल। पल्लव वंश के बाद किस वंश की स्थापना हुई? तो चोल की। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना। और कल का शेड्यूल दोस्तों जल्दी आपको मिल जाएगा, मैं अभी लिखूंगा दोस्तों, मैंने कल का शेड्यूल थोड़ा लिखा नहीं है, अभी लिख दूंगा, लिख करके आपको कल का शेड्यूल मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा दोस्तों, यहाँ डिस्क्रिप्शन में पोस्ट भी कर दूंगा कम्युनिटी टैब पे दोस्तों, और इसके साथ साथ मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा। आज थोड़ा व्यस्त था दोस्तों, खेत गया हुआ था, उस वजह से नहीं डाल पाया। तो जल्दी दोस्तों यहाँ नीचे मिल जाएगा आपको, और वहाँ भी मिल जाएगा टेलीग्राम पर भी, और पोस्ट भी डाल दी जाएगी। तो वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना अपने दोस्तों में, और वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। नेक्स्ट टेस्ट सोलह तारीख को होगा, ठीक है।